सो हेलो फ्रेंड, स्वागत आप सभी का एक नए वीडियो में। 25 मार्च को लग रहा है चंद्र ग्रहण। सुबह साढ़े दस बजे से ही चंद्र ग्रहण शुरू हो जाएगा। लोग कंफ्यूज है कि होली खेल पाएंगे या नहीं, गर्भवती महिलाओं को सावधानी बरतनी होगी या नहीं। तमाम बड़ी खबरें हैं जो आपके लिए हम लेकर आए हैं। आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि एक सही जानकारी ज्योतिषियों द्वारा जो बताई गई है वो आपके साथ हम शेयर करेंगे। इधर उधर की बात नहीं करने वाले, परफेक्ट जानकारी देंगे। जी हाँ दोस्तों, साढ़े दस बजे जब चंद्र ग्रहण लग रहा है, ऐसे में ये भारत में दिखाई नहीं पड़ेगा। लोग कंफ्यूज थे कि क्या होली हम खेल पाएंगे या नहीं, तो गर्भवती महिलाओं को जहां सावधानी बरतने के लिए ज्योतिषियों ने कहा है, वहीं पर होली खेलने के लिए भी कहा है। जी हां, होली पर सुबह साढ़े दस बजे से चंद्र ग्रहण लग जाएगा। और आइए जानते हैं कि भारत में इसका क्या असर पड़ेगा। देखिए, साल का पहला चंद्र ग्रहण होली के दिन पड़ने वाला है और ज्योतिष विद्या में चंद्र ग्रहण को शुभ तो माना नहीं जाता और 25 मार्च को सुबह से ही चंद्र ग्रहण लग जा रहा है। होली पर इस ग्रहण का क्या प्रभाव रहेगा ये जान लीजिए। 25 मार्च को चंद्र ग्रहण सभी 12 राशियों पर प्रभावित करेगा। माना जा रहा है कि होली पर चंद्र ग्रहण लगभग 100 सालों के बाद लग रहा है। तो आइए जानते हैं कि इसका असर क्या होगा, सूतक काल, ग्रहण टाइम और सब कुछ जान लेते हैं। देखिए, कब से कब तक ग्रहण रहेगा। 25 मार्च को होली के दिन सुबह ही साढ़े दस बजे ग्रहण लग जा रहा है। अब जब सुबह साढ़े दस बजे ग्रहण लग रहा है तो चंद्र ग्रहण में 9 घंटे पहले सूतक लगता है, यानी कि देर रात सूतक भी शुरू हो गया रहेगा। फिलहाल जब भारत में ग्रहण नहीं लगे तो सूतक भी मान्य नहीं होगा। इस दौरान गर्भवती महिलाओं को सूतक के समय जो सावधानी बरतनी होती है वो नहीं बरतनी है, लेकिन जो 4 घंटे तक 3 बजे तक ग्रहण लगा होगा उस दौरान गर्भवती महिलाओं को ज्योतिषाचार्य बता रहे हैं कि सावधानी रखनी चाहिए, क्योंकि उनके गर्भ में शिशु पल रहा है, क्योंकि उनके गर्भ में स्वस्थ शिशु रहे, यही कारण उन्हें सावधानी ग्रहण के समय बरतनी होगी। इसलिए चंद्र ग्रहण मान्य हो या ना हो, अगर पृथ्वी पर चंद्र ग्रहण लग रहा है तो उसका असर गर्भवती महिलाओं पर होगा। जब राशियों पर पड़ रहा है तो गर्भवती महिलाओं को चंद्र ग्रहण के समय 4 घंटे के लिए सावधानी बरतने में कोई हर्ज नहीं है। चंद्र ग्रहण का फिलहाल बुरा प्रभाव होली पर नहीं पड़ेगा, इसलिए होली खेल सकते हैं। देखिए, नॉर्वे, स्विट्जरलैंड, आयरलैंड, इंग्लैंड, इन सभी जगहों पर चंद्र ग्रहण दिखेगा। अगर यहां पर कोई महिला रह रही है, हिंदू महिला है, तो उसे सावधानी बरतनी पड़ेगी। रूस, Australia, Holland, Belgium, Italy, Germany, France, इन सभी जगहों पर अगर गर्भवती महिला रह रही है तो उनको सावधानी बरतनी होगी, क्योंकि बच्चों पर इसका असर पड़ता है। अब उपछाया का जो पहला स्पर्श है वो दस बज के चौबीस मिनट पर शुरू हो जाएगा। चंद्र ग्रहण जो लगभग अपने पीक पर होगा वो बारह बज के तिरालीस मिनट पर होगा और अंतिम स्पर्श इसका लगभग तीन बज के एक मिनट पर होगा। चार घंटे छत्तीस मिनट और छप्पन सेकंड तक ये रहेगा। ये कारण है कि गर्भवती महिलाओं को सावधानी बरत लेनी चाहिए। भारत में चंद्र ग्रहण नहीं दिखाई देगा। इस ग्रहण का सूतक काल मान्य नहीं होगा। जिन देशों में चंद्र ग्रहण दिखाई देता है वहीं पर सूतक मान्य होता है। इसलिए आपको नौ घंटे तो सावधानी बरतनी नहीं है, सिर्फ चार घंटे की बात है, चाहे तो आप इसको कर सकते हैं। इन बातों का ध्यान रखना चाहिए। चंद्र ग्रहण लगने पर इन बातों का ध्यान जरूर रखें कि ग्रहण काल में भगवान के नाम का स्मरण करते रहें, क्योंकि जब भगवान संकट में है तो मनुष्य को भी संकट आता है। अब आपको बता दें, काफी बुरा समय होता है। ग्रहण के पूर्व सूतक काल से पहले ही गर्भवती महिलाओं को और अन्य जीव जंतुओं को वस्तुओं पर गेरू डाल देते हैं। जी हाँ, वस्तुओं पर, जीव जंतुओं पर जब इसका असर होता है तो गर्भवती महिलाओं पर भी होगा। पानी हुआ या भोजन हुआ, इन सब पर तुलसी की पत्तियां डाल दी जाती हैं। कहा जाता है कि ग्रहण लगने के बाद नकारात्मक ऊर्जा हावी हो जाती है और सभी चीजें दूषित हो जाती हैं। ऐसे में पहले से बना हुआ भोजन और पहले से निकला हुआ पानी सब अशुद्ध होता है। ग्रहण के बाद स्नान आदि करिएगा, संभव हो तो दान कर दीजिएगा। एक अपडेट था, एक जानकारी थी। अगर आप एक गर्भवती महिला है तो सावधानी बरत लीजिएगा, मेरी तो यही राय है। फिलहाल आपका क्या मानना है ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। मिलते हैं नए अपडेट में एक नई जानकारी के साथ। कोई भी कंफ्यूजन हो तो कमेंट कर दीजिएगा, उसका सुझाव दिया जाएगा। होली की आपको खूब सारी शुभकामनाएं।